e-PG Pathshala Hindi में आपका स्वागत है। मैं गजेंद्र पाठक, प्रोफेसर हिंदी विभाग, हैदराबाद विश्वविद्यालय, आपके बीच उपस्थित हूँ। और आज हम साहित्य और इतिहास दर्शन प्रश्न पत्र के अंतर्गत इतिहास और साहित्य के संबंध पर बात करेंगे। इस अध्याय को पढ़कर आप इतिहास और साहित्य का संबंध जान पाएँगे, साहित्य में अभिव्यक्त इतिहास का महत्व समझ पाएँगे, इतिहास और साहित्य के प्रारंभिक दौर में नायकत्व की केंद्रीय अवधारणा में अभिव्यक्त ऐतिहासिकता से परिचित हो पाएँगे, साथ ही औपन्यासिक यथार्थ और यथार्थवाद में अभिव्यक्त ऐतिहासिकता से परिचित हो सकेंगे और समकालीन विमर्श पर आधारित साहित्य में अभिव्यक्त इतिहास का महत्व जान पाएँगे। इतिहास और साहित्य के पारस्परिक संबंधों पर विचार करने के क्रम में प्राथमिक स्तर पर जो बात सबसे पहले समझ में आती है, उसका संबंध दोनों की विषय वस्तु से है। इतिहास में जहाँ हो चुके की बात होती है, वहीं साहित्य में जो हो सकता है उसकी बात होती है। विषय वस्तु के धरातल पर इतिहास और साहित्य की इस भिन्नता के बावजूद जो दूसरी बात बेहद महत्वपूर्ण है, उसका संबंध समाज से है। समाज की इकाई व्यक्ति से है। जहाँ इतिहास और साहित्य क्रमशः हो चुके और हो सकने की बात करते हैं, वहीं समाज के स्तर पर दोनों उसे समझने की प्रक्रिया में लगभग एक ही तरह की भूमिका निभाते हैं। यह एक बात और उल्लेखनीय है कि समाज की समझ के आधार पर ही इतिहास और साहित्य की रूपरेखा निर्भर करती है। साहित्य और इतिहास के संबंधों को समझने के क्रम में हमें भक्ति आंदोलन और भक्ति कविता में अभिव्यक्त इतिहास और साहित्य के संबंध पर विचार करना होगा। भक्ति आंदोलन और भक्ति कविता के हवाले से अनेक इतिहासकारों का इतिहास और साहित्य के संबंध पर विचार करने का एक ठोस आधार है। निश्चय ही यह कविता उस सामंती समय और समाज की आंतरिक उथल पुथल और प्रतिरोध की संस्कृति को समझने के लिए एक ऐतिहासिक साक्ष्य साक्ष्य है। अपने मशहूर निबंध भारतवर्ष में इतिहास की धारा में रविन्द्रनाथ ठाकुर ने नानक और कबीर जैसे उपदेशकों के ऐतिहासिक योगदान का मूल्यांकन करते हुए लिखा है।
कि उन्होंने ध्यान योग से स्पष्ट देखा था कि बिखराव और असंलग्नता के बीच भारत किसी निभृत सत्य पर प्रतिष्ठित है। मध्य युग में एक के बाद एक कबीर जैसे आचार्यों का अभ्युदय हुआ, जो बोझ भारी हो उठा था, उसे हल्का करना ही उनका एकमात्र प्रयास था। लोकाचार शास्त्र विधि और अभ्यास के रुद्ध द्वार पर आघात करके उन्होंने भारत को जगाने का प्रयत्न किया। रविन्द्रनाथ की के इस उदाहरण से स्पष्ट है कि साहित्य ने इतिहास की धारा को मोड़ने में किसी भी अन्य अनुशासन से कम भूमिका नहीं निभाई है। यह भी ध्यातव्य है कि जिस भारी बोझ का उल्लेख यहाँ है, उसी की ओर संकेत करते हुए हजारी प्रसाद द्विवेदी ने पंडिताई को एक भारी बोझ माना था। बार बार पोथियों को उद्धृत करने वालों द्वारा निर्मित बोझ। कबीर जैसे लोग इस बोझ को अपनी तरह से हल्का करने का प्रयास कर रहे थे। तू कहता कागज़ की लेखी, मैं कहता आंखिन देखी। टैगोर के इसी निबंध में साहित्य और इतिहास के प्राचीन संबंधों के संदर्भ भी शामिल है। रामायण और महाभारत की कथाओं में छिपे ऐतिहासिक संदर्भों की व्याख्या करते हुए उन्होंने महसूस किया था कि आरंभ में ही भारतवर्ष के दोनों महाकाव्यों का मूल विषय यही प्राचीन सामाजिक संघर्ष अर्थात समाज के भीतर नूतन और पुरातन का विरोध। वे इसी क्रम में इस निष्कर्ष पर पहुँचे थे कि महाभारत की समीक्षा करने से स्पष्ट देखा जा सकता है कि विरोध के बावजूद अनार्यों का मिलन और धर्म मिलन हो रहा था। इस तरह जब वर्ण संकर और धर्म संकर होने लगा, समाज की आत्मरक्षण शक्ति ने सीमा निर्णय करके बार बार अपने को बचाने का प्रयत्न किया, जिसका त्याग संभव नहीं था, उसको ग्रहण करके एक वेस्टर्न में बाँध दिया था। मनुस्मृति में वर्ण संकर के विरुद्ध जो प्रयास है और मूर्ति पूजा व्यवसायी ब्राह्मणों के प्रति जो घृणा व्यक्त की गई है, उसे पता चलता है कि अनार्यों के साथ रक्त मिश्रण और धर्म मिश्रण स्वीकृत होने पर भी उनका विरोध बंद नहीं हुआ था। टैगोर का यह निष्कर्ष इस बात का प्रमाण है कि वे साहित्य के आधार पर इतिहास के संघर्षों को पहचानने की क्षमता रखते थे। साहित्य में इतिहास का संदर्भ वही पहचान सकता है जो साहित्य और समाज के गतिशील संबंधों पर भरोसा रखता हो। इतिहास की धाराएँ और साहित्य की धाराएँ ज़रूरी नहीं कि साथ साथ चलें, वे अलग चल सकती हैं, लेकिन उनके इस अलगाव को पहचानने के लिए भी दोनों के बीच जो समाज है, उस समाज की संरचना को, उसके अंतर्विरोध को पहचानना होगा। साहित्य और इतिहास का संबंध जो यूरोप में होगा, ज़रूरी नहीं कि वही भारत में भी हो। इस क्रम में हम।
इतिहास में नायकत्व की अवधारणा पर भी विचार करेंगे। कई इतिहासकारों ने इतिहास में हाशिए की आवाज़ों को प्रमुखता दी है। अब तक नायकत्व की पुरानी अवधारणा में उलझी हुई इतिहास दृष्टि हाशिए की इन आवाज़ों को सुनने की इच्छा नहीं रखती थी। यह विचारणीय विषय है कि प्रेमचंद जैसे लेखक हाशिए की इन्हीं आवाज़ों को अपने कथा साहित्य का विषय बनाते हैं। इस यह विचार करने का विषय है कि साहित्य के इतिहास बोध और सामाजिक और राजनीतिक इतिहास बोध में यहाँ कौन आगे है और कौन पीछे है। सामाजिक इतिहासकार जब वैदिक काल का इतिहास लिखते हैं, तब उन्हें साहित्य के पास जाने में कोई हिचक नहीं होती। अर्थात जिस समय का कोई इतिहास नहीं है, उस समय का साहित्य लेकर अगर इतिहास लिखा जा सकता है तो फिर जिस समय का इतिहास उपलब्ध है, उस समय को उसके साहित्य को लेकर इतिहासकारों के बीच इतनी लापरवाही क्यों है? यहाँ इस बात पर विचार करने की ज़रूरत है कि सबाल्टर्न के आधार पर जो सामाजिक इतिहास लिखना चाहते हैं, वे कई बार साहित्य के पास जाते तो हैं, लेकिन वे लगभग एक परदेसी की तरह जाते हैं। साहित्य के पास जाने का अर्थ होता है साहित्य को साहित्य की तरह पढ़ने और समझने की इच्छा या ज़रूरत। जिन लोगों के पास यह इच्छा न हो और जो इस ज़रूरत को नहीं समझते, वे कई बार साहित्य के पास जाकर भी सही निष्कर्ष के साथ वापस नहीं लौटते। इतिहास लेखन के इतिहास और साहित्य के इतिहास पर साथ साथ विचार करते हुए कि दोनों जगह प्रारंभिक चरणों में महाना महानायकत्व की परंपरा का पालन दिखता है। इतिहास के नायक और साहित्य के नायक लगभग एक जैसे रहे। इस प्रसंग में यूनान के प्राचीन साहित्य और इतिहास को याद करें तो प्लेटो का साहित्य की विश्वसनीयता पर सवाल खड़ा करना एक विचारणीय प्रश्न है। होमर जैसे कवियों के बावजूद प्लेटो का साहित्य पर यह संदेह समकालीन राजनीतिक परिस्थितियों के मद्देनजर तत्कालीन परिस्थिति की देन लगती है। कला और संस्कृति के मुरीद एथेंस का स्पार्टा के बलशाली लोगों द्वारा पराधीन हो जाना साहित्य के प्रति संदेह की ठोस ज़मीन तैयार करता है। एक तरफ़ होमर जैसे कवियों के महाकाव्यों में उपस्थित महानायक तो दूसरी तरफ़ एथेंस की पराजय निश्चित रूप से विडंबनापूर्ण लगता है। साहित्य के प्रति प्लेटो का यह संदेह इसी विडंबनाजनक परिस्थिति से जुड़ा हुआ है। हिंदी साहित्य के इतिहास पर विचार करें तो भी हम लगभग इसी निष्कर्ष पहुँचेंगे। वीर गाथा काल से लेकर रीति काल तक के महाकाव्यों और उन महाकाव्यों के महानायकों और उनकी कथाओं पर विचार करें तो यह बात थोड़ी परेशान करती है कि क्रमशः कमज़ोर और पराधीन होते जा रहे देश के साहित्य में इन महानायकों की कल्पना का संबंध इतिहास से कितना है।
पृथ्वीराज रासो की प्रामाणिकता से लेकर पद्मावत में इतिहास और कल्पना से जुड़े हुए सवाल आज तक विश्वविद्यालयों की परीक्षा में पूछे जाते हैं, पढ़ाए भी जाते हैं। रामचरितमानस के उत्तरकांड में राम राज्य की परिकल्पना, वास्तविकता और उसकी विडंबना पर भी बहस आज तक जारी है। क्या हिंदी के इन महाकाव्यों की परिकल्पना हारे को हरिनाम है या इसका संबंध इतिहास की वास्तविकता से भी है? प्राकृत जन को साहित्य में इतिहास बनाने वाला वीरगाथा काल हो या रीति काल या फिर उससे भागने वाला या बचने वाला भक्ति काल हो, हर जगह साहित्य में इतिहास के स्वरूप और उसकी वास्तविकता को लेकर टकराव की स्थिति दिखाई पड़ती है। इस टकराव के समाजशास्त्र पर या राजनीति शास्त्र पर विचार करने का अवकाश यद्यप यहाँ नहीं है, फिर भी एजरा पाउंड का सहारा लेते हुए यह तो कहा ही जा सकता है कि महाकाव्य इतिहास युक्त कविता है। जब इस कविता में इतिहास की मात्रा और स्वरूप को लेकर सवाल उठ सकता है, किसी जगह यह दाल में नमक की तरह हो सकता है तो किसी जगह यह नमक में नमी की तरह। इतिहास और साहित्य के संबंधों पर बात करते हुए हमें साहित्य की उस विधा पर विचार करना होगा जहाँ उपन्यास का सर्वाधिक उपयोग हुआ है। मेरे कहने का आशय उपन्यास को लेकर है। उपन्यासों में अभिव्यक्त नायकत्व की अवधारणा और हिंदी उपन्यास में अभिव्यक्त इतिहास बोध पर अगर बात करें तो हम अपने महाकवियों के इतिहास बोध और साहित्य बोध की सम्मिलित संस्कृत से निर्मित नायकत्व की अवधारणा के आधार पर भी विचार कर सकते हैं। नायकत्व की उस अवधारणा में आए क्रांतिकारी परिवर्तन का संबंध उपन्यास और विशेष रूप से प्रेमचंद के उपन्यासों से है। सीमांत किसान और मजदूरों को अपने उपन्यासों का नायक बनाकर उन्होंने हिंदी साहित्य को भारतीय स्वाधीनता आंदोलन की उस चेतना से जोड़ने का काम किया, जिसका अभाव समकालीन राजनीतिक संस्कृति में दिखाई पड़ता था। जिस दौर में नेहरू जैसे लोगों को जमींदारी प्रथा उन्मूलन की बात बेवक्त की बांसुरी लगती थी, उस दौर में प्रेमचंद के उपन्यास साहित्य और राजनीति के संबंध पर ही नहीं, साहित्य के इतिहास बोध और राजनीति के इतिहास बोध पर भी प्रकाश डालते हैं। प्रगतिशील साहित्य में सौंदर्य के जिन नए मेयारों की प्रेमचंद ने बात की थी, उन मेयारों की पृष्ठभूमि में अवध से लेकर बिहार तक के किसान आंदोलन की भी अनुगूंज थी।
जमींदारों के खिलाफ छोटे रैयतों का विद्रोह स्वाधीनता आंदोलन के साथ ही शुरू हुआ था। पूरी दुनिया में स्वाधीनता की चेतना और शोषण और दमन के विरोध की चेतना का विस्तार हो रहा था और इस चेतना के विस्तार को मैक्सिम गोर्की, लुशुन और प्रेमचंद जैसे साहित्यकार अपनी ज़मीनी वास्तविकताओं के साथ अभिव्यक्त कर रहे थे। यह अलग से कहने की ज़रूरत नहीं होनी चाहिए कि यह नई चेतना साहित्य की जिस नई विधा में व्यक्त हो रही थी, वह विधा उपन्यास थी। साहित्य और इतिहास के संबंध पर विचार करने हेतु सबसे प्रामाणिक विधा उपन्यास है। जो काम सामंती समय और समाज में एक समय महाकाव्यों ने किया था, वैसा ही काम पूंजीवादी समय और समाज में उपन्यास कर रहे थे। अगर महाकाव्य इतिहास युक्त कविता थे तो उपन्यास इतिहास युक्त गद्य है। निराला ने जब गद्य को जीवन संग्राम की भाषा कहा होगा, तब निश्चय ही उनके सामने प्रेमचंद जैसों के उपन्यास रहे होंगे। प्रेमचंद के उपन्यासों के आधार पर स्वाधीनता आंदोलन के दौर में ब्रिटिश साम्राज्यवाद की आर्थिक नीतियों से उपजे शोषण और दमन के कुचक्र का इतिहास लिखा जा सकता है। ज़ाहिर है, इस कुचक्र का सर्वाधिक दुष्प्रभाव छोटे किसानों और मजदूरों पर हुआ, इसलिए प्रेमचंद का साहित्य अपने दौर का आर्थिक और सामाजिक इतिहास भी है। महाकाव्यों में अभिव्यक्त इतिहास बोध पर विचार करने के बाद उपन्यासों में अभिव्यक्त यथार्थ की चेतना और यथार्थवाद पर विचार करना साहित्य और इतिहास के संबंध को समझने के लिए अत्यावश्यक लगता है। स्मरणीय है कि जॉर्ज लुकास ने यथार्थ और यथार्थवाद के व्यक्ति के लिए उपन्यास विधा को सबसे ज़्यादा उपयोगी माना था। यथार्थवाद के नाम पर चली लंबी बहस का प्रभाव दुनिया भर के साहित्य पर पड़ा। उसके समर्थन में कुछ ऐसे लोग भी खड़े थे जो इसे गतिशील विचारधारा के रूप में स्वीकार करने के लिए बिल्कुल तैयार नहीं थे। ऐसे लोगों की कभी हिंदी में भी, ऐसे लोगों की कमी हिंदी में भी नहीं थी। ये लोग भूल गए थे कि स्वयं लुकास ने काफ्का के बारे में अपनी राय बदली थी। यथार्थवाद के स्वरूप में समय के साथ परिवर्तन हुआ और इस परिवर्तन को समझने के लिए गैब्रिएला गार्सिया मार्केज की रचनाओं में व्यक्त जादुई यथार्थवाद को भी देखा जा सकता है। उपन्यास के साथ यथार्थवाद की चर्चा सिर्फ़ यूरोप में नहीं, बल्कि हिंदी में भी साथ साथ हुई। शुक्ल जी के इतिहास में यथार्थवाद का उल्लेख भी उपन्यास के संदर्भ में ही हुआ है। यथार्थवाद से उपन्यास का संबंध भी इस बात का प्रमाण है कि सामाजिक वास्तविकता का सीधा संबंध उपन्यास से है और साहित्य के इतिहास बोध पर विचार करने की सबसे अधिक संभावना उपन्यास में ही है।
यूरोप में उपन्यास का इतिहास लगभग 300 साल पुराना है। हिंदी में भी उपन्यास लगभग डेढ़ सौ साल पुराना हो चुका है। जब साहित्य के क्षेत्र में युग परिवर्तन की गति तेज हो और आलोचना दृष्टियों में भी निरंतर परिवर्तन जारी हो, तब भी साहित्यिक विधा के रूप में उपन्यास का इतने समय से लोकप्रिय बने रहना विशेष मायने रखता है। आधुनिक यूरोपीय इतिहास की अंतर्धाराओं को समझने के लिए मादाम बवेरी और अन्ना करेनिना उपन्यास का एक प्रसंग यहाँ उल्लेखनीय है। अपनी मशहूर पुस्तक इतिहास और आलोचना में सम्मिलित निबंध व्यापकता और गहराई में नामवर जी ने इन दोनों मशहूर औपन्यासिक कृतियों की तुलना करते हुए उसमें छिपे सामाजिक और ऐतिहासिक सत्य को समझने का प्रयास किया था। उन्होंने लिखा कि दोनों की नायिकाएँ अपने पति को छोड़कर दूसरे पुरुष की ओर आकृष्ट होती हैं। फिर भी अन्ना के चरित्र में जो गहराई है, वह मादम बावेरी में नहीं है। अपने पुत्र सेरेजा के प्रति अन्ना का जो प्रेम है, वह उसे मादम बावेरी से बहुत ऊँचा उठा देता है। यही नहीं, अपने प्रेमी ब्रॉन्स्की में भी कभी कभी उसे सेरेजा की झलक मिलने लगती है। इसके अतिरिक्त अन्ना में जो अंतर्द्वंद है, उसका शतांश भी मैडम बावेरी में नहीं है। तत्कालीन फ्रांसीसी और रूसी समाज में नैतिकता का जो बोझ था, उस बोझ को हल्का करने में मादाम बावेरी और अन्ना करेनिना जैसे चरित्रों को जिन आंतरिक संघर्षों का सामना करना पड़ा, उसको समझे बगैर यूरोपीय समाज की आधुनिकता को समझना संभव नहीं है। महान उपन्यास महान महाकाव्यों की तरह अमर चरित्रों का सृजन करते हैं। ऐसी रचनाएँ जहाँ एक तरफ़ साहित्य के इतिहास में अपनी अलग पहचान बनाते हुए कालजयी और विश्वजनीन सिद्ध होती हैं, वहीं दूसरी तरफ़ अपने समय और समय की विडंबनाओं को अपनी रचनाओं में जगह देने के कारण साहित्य और इतिहास के बीच एक सेतु का भी काम करती है। उपन्यास में यथार्थ की खोज का मतलब है यथार्थ के गतिशील रूप की पहचान और उसकी संभावनाओं की तलाश। इतिहास प्रक्रिया में क्रियाशील वास्तविकता के बदलते रूपों, अर्थों और संभावनाओं की तलाश के कारण ही प्रेमचंद और रेणु के उपन्यास वर्तमान से भविष्य को जोड़ते हैं। भारत की स्वाधीनता के साथ साथ जो विभाजन हुआ, उस समय छायावाद के तीन कवि निराला, पंत और महादेवी जीवित थे। उसी दौर में प्रगतिवाद के चार बड़े कवि नागार्जुन, मुक्तिबोध, त्रिलोचन और केदारनाथ अग्रवाल भी कविता लिख रहे थे। आश्चर्य की बात है कि इन सभी महाकवियों ने भारत के इतिहास के सबसे भीषण दुख पर एक भी कविता नहीं लिखी। केवल प्रयोगवाद के कवि अज्ञेय ने इस विषय पर कविता लिखी, शरणार्थी श्रृंखला से, जबकि इसी विषय पर तमस और झूठा सच जैसे उपन्यास लिखे गए, कई महत्वपूर्ण कहानियाँ भी लिखी गई। साहित्य के इतिहास की यह घटना उपन्यास की यथार्थ चेतना को रेखांकित करती है। हिंदी कविता की दुनिया में विभाजन की त्रासदी की अनुपस्थिति और हिंदी कथा साहित्य में उसके अभिव्यक्ति कवियों और कथाकारों की मानसिकता से अधिक कविता और कथा साहित्य के स्वभाव की भिन्नता से जुड़ी हुई सच्चाई है। उपन्यास का सीधा संबंध लेखक के इतिहास बोध, इतिहास चेतना और सामाजिक यथार्थवाद की समझ से जुड़ा होता है। किंतु पिछले कुछ वर्षों से हिंदी में समकालीन वास्तविकता से उपन्यास के गहरे संबंध और उसका लोकतांत्रिक स्वभाव ठीक उल्टा दिख रहा है। इस बीच वेदों, उपनिषदों, पुराणों और महाकाव्यों की कथाओं को एक और उपन्यासों में ढालने की कोशिश हो रही है तो दूसरी ओर ऐसी कथाओं के माध्यम से उपन्यास को अतीतोन्मुखी और स्मृतिजीवी बनाया जा रहा है। यह एक भविष्योन्मुखी और समकालीनता से जुड़ी विधा को अतीतोन्मुखी रूप देने की कोशिश है। साहित्य और इतिहास के संबंध पर विचार करते हुए इस खतरे को भी ध्यान में रखना आवश्यक है कि लोकप्रिय साहित्यिक विधाओं का सिर्फ़ उपयोग ही नहीं, दुरुपयोग भी हो सकता है। रेमंड विलियम्स ने इसीलिए सावधान करते हुए बताया था कि जहाँ प्रगतिकामी शक्तियाँ साहित्य का उपयोग इतिहास के हवाले से समाज की प्रगतिशीलता को मज़बूत करने के लिए करती हैं, वही फासिस्ट शक्तियाँ साहित्य का इस्तेमाल प्रतिक्रियावादी विचारधारा को बढ़ावा देने के लिए करती हैं। यह भी ध्यान रखना है कि उपन्यास और इतिहास का एक गहरा संबंध लंबे समय से चला आ रहा है। ऐतिहासिक उपन्यासों की समृद्ध परंपरा इस बात का प्रमाण है। आप सब जानते हैं कि बांग्ला में डी एल राय से लेकर हिंदी में वृंदावन लाल वर्मा आदि के उपन्यासों को इतिहास को लोकप्रिय और दिलचस्प बनाने में बड़ी भूमिका रही। सरापा, तुलसीदास और दारा शिकोह जैसे साहित्यिक सांस्कृतिक व्यक्तियों पर लिखे हुए उपन्यास भी इतिहास, मिथक और उपन्यास के सम्मिलन के सुंदर उदाहरण हैं।
दलित, स्त्री और आदिवासी जीवन की अस्मिता से जुड़ा हुआ लेखन आज हिंदी के लोकतंत्र को विस्तार दे रहा है। इस विस्तार में आत्मकथा के साथ साथ सर्वाधिक लोकप्रिय विधा उपन्यास ही है। साहित्य के इतिहास के इस परिवर्तन के दौर को पहचानने में उपन्यास सबसे आगे है। भूमंडलीकरण से पैदा हुई चुनौतियों और पर्यावरण के संकट और सवाल से जुड़े हुए उपन्यास भी अपने समय और इतिहास को पहचानने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहे हैं। हिंदी साहित्य की भूमिका में आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने हिंदी साहित्य के पास जाने की ज़रूरत को भारत के एक हज़ार साल के इतिहास को जानने के लिए ज़रूरी माना था। साहित्य और इतिहास के संबंध में विचार करने के क्रम में इस बात को भी ध्यान में रखना आवश्यक है। निष्कर्ष के तौर पर हम कह सकते हैं, साहित्य और इतिहास के संबंध पर विचार करते हुए निष्कर्ष के तौर पर हम यह कह सकते हैं कि इस बात में, इस बात को लेकर कोई संशय नहीं होना चाहिए कि साहित्य और इतिहास का पारस्परिक संबंध बहुत सघन है। विभिन्न विधाओं में लिखा गया भिन्न भिन्न समय का साहित्य न केवल उस दौर की समाज व्यवस्था से हमारा परिचय कराता है, बल्कि अधिकतर समय में इतिहास लेखन को भी सहयोग देता है। भक्ति काल की कविताएँ समकालीन सामंती मनोवृत्ति और सामाजिक जीवन के उद्वेलन को समझने का महत्वपूर्ण आधार प्रदान करती हैं। नायकत्व आधारित वीरगाथा काल की कृतियों के साथ इतिहास का गहरा जुड़ाव दिखाया सकता है। इतिहास बोध और साहित्य बोध की सम्मिलित संस्कृति से निर्मित महाकवियों के नायकत्व की अवधारणा उपन्यास विधा के आगमन से परिवर्तित हुई। सामाजिक यथार्थ की अभिव्यक्ति उपन्यास का महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण उपक्रम बना। यथार्थ की अभिव्यक्ति के साथ साथ इतिहास बोध और इतिहास चेतना से भी उपन्यास का गहरा जुड़ाव होता है। विधात्मक शिष्टाचार के अधीन हर एक विधाएँ अपने समय के इतिहास बोध से समन्वय बनाए रखने में लगभग अपनी तरह से प्रयास करती हैं। साहित्य और इतिहास के संबंध पर विचार करने के क्रम में यदि हम कुछ रचनाओं को ध्यान में रखें तो एक तरफ़ हमें प्रेमचंद पर विचार करने की ज़रूरत दिखाई पड़ती है। प्रेमचंद के गोदान को अगर आप लें तो आपको दिखाई पड़ेगा कि किस तरह से होरी के माध्यम से उन्होंने अपने समय में एक सीमांत किसान, एक छोटे किसान के दुख की जो बहुआयामी गाथा है, उसको अभिव्यक्त करने का प्रयास किया है। होरी धीरे धीरे जिस व्यापक गुलामी का शिकार हो रहा है और जिस गुलामी में उसकी मृत्यु होती है, यह तय कर पाना मुश्किल होता है कि उसकी गुलामी, उसके दुख के वास्तविक कारण सीधे सीधे कौन है। गुलामी की जो बहुस्तरीयता है, रामविलास जी ने लिखा कि भारत में जो साम्राज्यवाद आया, वह सामंतवाद के कंधे पर सवार होकर आया। साम्राज्यवाद के सामने सुविधा यह थी कि वह सामंतवाद का उपयोग कर सकता था। आप याद करें, राजा राम मोहन राय ने जब सती प्रथा का विरोध किया था, तब उन्हें इस बात को लेकर बहुत गहरी चिंता थी कि अंग्रेजी सरकार सती प्रथा का विरोध तो दूर समर्थन करने की के लिए तैयार थी। उन्हें आश्चर्य होता था कि जो अंग्रेजी सरकार आधुनिकता की बात करती है, जो ब्रिटिश सरकार स्त्रियों की स्वाधीनता की बात करती है, वह सती प्रथा जैसे दकियानुसी और कुत्सित प्रथाओं का के विरोध में कानून लाने का साहस क्यों नहीं करती। ये इस बात का प्रमाण है कि साम्राज्यवाद का जो चरित्र होता है वह कभी भी प्रगतिशील नहीं होता। लगभग वही स्थिति सामंतवाद की है। रामविलास जी इस बात को समझ रहे थे कि दोनों की मूल मंशा लगभग एक ही होती है। आप गोदान में आप देखें, राय साहब और ब्रिटिश साम्राज्यवाद, ये दोनों लगभग मिले हुए हैं। इसी के साथ साथ बुद्धिजीवी का चरित्र, बुद्धिजीवियों के चरित्र पर।
कार्ल मार्क्स ने लिखा है, गांधी जी ने विचार किया है, बाबा साहब अंबेडकर ने विचार किया है, और सब लगभग अलग अलग विचारों के बावजूद इस बात से सहमत हैं कि किस तरह से बुद्धिजीवी लगभग कोई क्रांतिकारी काम करने की इच्छा नहीं रखता। और वह भी जो व्यवस्था है उस व्यवस्था के साथ चलने में ही सहूलियत महसूस करता है। प्रोफेसर मेहता जैसे चरित्र गोदान में इसके प्रमाण हैं। तो राजसत्ता मतलब साम्राज्यवाद, सामंतवाद और बुद्धिजीवी, तीनों के गठबंधन को गोदान में प्रेमचंद ने सामने रखा है। और ये तीनों गठबंधन किस तरह से साधारण किसान और मजदूर की विडंबना को, उसकी त्रासदी को समझना तो दूर, बल्कि उसे अंत अंत तक उस स्थिति में पहुंचाते हैं जहां से उसका पुनः लौटना मुश्किल लगता है। होरी की मृत्यु लगता है कि भारत के साधारण किसान की मृत्यु है। 1936 में प्रकाशित उस उपन्यास में केवल 1936 के किसान का नहीं, बल्कि हजारों साल के भारत के किसान का दुख, उसकी पीड़ा, उसकी विडंबना दिखाई पड़ती है। आप किसान जीवन से जुड़े इस उपन्यास को सामने रखें और बंकिम के पराण मंडल को आप याद करें। साम्य निबंध में जो उन्होंने पराण मंडल की बात की, पराण मंडल भी लगभग वही है जो होरी है। बंगाल का किसान हो, चाहे उत्तर प्रदेश का किसान हो, या फिर आप आगे चलें मैला आंचल में, मैला आंचल का डॉक्टर प्रशांत देखता है कि इस जो बीमारी है वो बीमारी की जड़ें अभाव है, गरीबी है, और मच्छर काटने से नहीं, गरीबी से मर रहा है।
गाँव और किसान को लेकर लिखे गए आज़ादी के पहले और आज़ादी के बाद के इन उपन्यासों के चरित्र में, इन उपन्यासकारों की दृष्टि में अंतर है और अंतर स्वाभाविक है। लेकिन किसान की स्थिति में कोई फ़र्क नहीं है। ये दोनों रचनाएँ हम अगर गोदान को रखें और फिर मैला आंचल को रखें तो दोनों उपन्यासों के माध्यम से हम साहित्य और इतिहास के संबंधों पर विचार कर सकते हैं। इसके साथ मैं आपका ध्यान बाबा नागार्जुन की कविताओं की तरफ़ भी आकृष्ट करना चाहूँगा। बाबा नागार्जुन की कविताओं को अगर आप ऐतिहासिक क्रम में उठाकर पढ़ें तो मुझे लगता है कि उन कविताओं के आधार पर आज़ादी के बाद के भारत का लगभग एक इतिहास लिखा जा सकता है। उसी तरह से जैसे स्वाधीनता आंदोलन के दौर में किसानों की, मजदूरों की, साधारण लोगों की स्थिति का इतिहास प्रेमचंद की रचनाओं के आधार पर लिखा जा सकता है। आप याद करें कि सुमित सरकार जब आधुनिक भारत का इतिहास लिख रहे थे तो उन्होंने उस किताब की भूमिका में लिखा है कि अगर मैंने रणजीत गुहा से बात की होती और उनके सबाल्टर्न के काम से परिचित होता तो भारत के इतिहास को देखने का नज़रिया मेरा बिल्कुल अलग होता। सबाल्टर्न ने जो काम किया और एंटोनियो ग्रामसी को मैं विशेष रूप से याद कर रहा हूँ कि जिस तरह से उन्होंने सबाल्टर्न की अवधारणा का विकास किया, उसके बहुत पहले हिंदी में प्रेमचंद वह काम कर रहे थे। विचारधाराएँ अपनी जगह पर होती हैं, साहित्य अपनी जगह पर होता है, इतिहास अपनी जगह पर होता है। कई बार कौन आगे निकल जाएगा, कौन पीछे रह जाएगा, यह कहना मुश्किल होता है।